तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं आपको बता रहा हूँ Samsung Galaxy के कमाल का फीचर जिसका नाम है Storage Booster, जिसके बारे में मैंने पहले एक वीडियो बना रखी जिसको मैंने वन you आई 3.0 में बताया था, जिसका लिंक मैं आई बटन में दे दूंगा। दोस्तों आज मैं आपको बता रहा हूँ उसके अंदर एक नया फीचर ऐड किया गया है आफ्टर वन you आई 4.0 के बाद। वो फीचर क्या है और भी मैं पुराने फीचर भी बताऊंगा कैसे इसको यूज करना है और एक्चुअल में क्या वर्क करता है। दोस्तों सबसे पहले बता दूं ये वर्क क्या करता है। अगर आपके मोबाइल में बहुत सारी जंक्स फाइलें हो गई जिनको आप डिलीट नहीं कर पाते तो आप इसके थ्रू डिलीट कर पाएंगे, जिससे आपकी मोबाइल की मेमोरी भी क्लियर हो जाएगी और कुछ अननेसेसरी जो भी फाइल्स होती हैं ये भी आपको ऑटोमेटिक डिलीट करता है। तो ये फीचर आपको कहां मिलेगा, कैसे यूज करना है, तो आगे वीडियो में बताने वाला हूं। तो वीडियो स्किप मत करिएगा दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोड़ा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो इसके लिए दोस्तों आपको करना क्या होगा, इस फीचर के लिए सबसे पहले आपको जाना है अपने मोबाइल की यहाँ पर सेटिंग पे। मोबाइल की सेटिंग पे जाने के बाद आपको करना क्या है, यहाँ पर आप नीचे की तरफ स्वाइप करेंगे, आपको यहाँ पर जाना है बैटरी एंड डिवाइस केयर का जो ऑप्शन है आपको उसके अंदर जाना है। बैटरी एंड डिवाइस करके ऑप्शन में जाने के बाद आपको यहाँ पर ऐसा ऑप्शन मिलने वाला है। उसके बाद आप ये अगर वन you आई 4.0 में खोलेंगे तो उसका लुक ही अलग आपको चेंज आएगा, और पहले अगर वन you आई 3.1 में खोलेंगे या 3.0 में उसका लुक अलग है। तो आपको इसको खोल लेना है। इसके बाद आपको यहाँ थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है। थ्री डॉट्स पे क्लिक करने के बाद आपको जाना है Storage Booster पे। अगर आपके पास ये डाउनलोड मांग रहा है तो आपको ये डाउनलोड कर लेना है। ये आपको ले जाएगा गैलेक्सी स्टोर में और आपको इसको अपडेट कर लेना है। यहाँ पर आप देखेंगे बाय डिफॉल्ट मेरे पास यहाँ पर बता रहा है, इसका आप यहाँ पढ़ेंगे free up free up more space by deleting duplicate images, zip rare filing, rarely used apps and deleting saved PK file। मतलब कि ये क्या काम करने वाला है, इसके अंदर आप क्या कर सकते हैं, जितने भी आपके पास जो डुप्लीकेट्स इमेज है वो डिलीट कर सकते हैं, और रेयरली यूज्ड ऐप्स जो भी आप जो बहुत कम यूज ऐप यूज करते हैं उसको ये जिप कर देगा। इससे क्या होगा, वो बैकग्राउंड में रन नहीं होगी, जिससे आपकी मोबाइल की बैटरी भी बचेगी और उसकी जो फालतू की जो डेटा चलता है या बोल सकते हैं फालतू की जब ऐप्स रन होती है तो मेमोरी भी खाता है, तो वो भी आपकी वहां पर सेव होगी। उसके बाद जो भी आपने अगर मान लो एपीके कोई डाउनलोड करी हुई और उसको आपने इंस्टॉल कर लिया है, उसके बाद फालतू की एपीके आपके अभी भी हैं तो आप वो भी डिलीट कर देंगे, जिससे भी आपका डेटा वहां पर बच जाएगा। मतलब कि आपकी मेमोरी क्लीन करने के लिए दिया गया है। उसके बाद यहाँ पर जो एक नया फीचर ऐड किया गया जो पहले नहीं था, अलाउ डिलीट अननेसेसरी डाटा। मतलब कि ये क्या करेगा, आपको इसको अलाउ कर देंगे तो जितनी भी अननेसेसरी डाटा जो भी इसको लगता है, आप यहाँ पर लिखा हुआ है caches file and add a schedule time, मतलब कि कोई एडवर्टाइजमेंट रिलेटेड कोई फाइल हो या कोई कैचेस वाली फाइल हो या कोई जंक फाइल हो तो ये ऑटोमेटिक उसको डिटेक्ट करेगा और वो फोल्डर से डिलीट कर देगा, तो वो भी आपकी मेमोरी को सेव करेगा। ये वाला जो फीचर है ऑटो डिलीट अननेसेसरी डाटा वाला, ये पहले वाले फीचर में नहीं था 3.0 में, ये आफ्टर वन you आई 4.0 के बाद ये लेटेस्ट फीचर को ऐड कर दिया गया है, जो कि मुझे लगा काम का फीचर है। हम चाहते हैं कि कुछ कुछ ऐसी जो फाइल होती है हम नहीं फाइंड कर पाते, बट सिस्टम फाइंड कर देता है, तो वो वहां से वो उसको डिलीट कर लेगा। तो आपको करना क्या है, देख रहे हैं जैसे यहाँ पे आ गया, अगर आपको कोई डुप्लीकेट इमेजेस देखना है आपको दिख रहे होंगे आपको उस पर क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिक ले जाएगा कौन कौन सी आपके और डुप्लीकेट इमेजेस आपको सिलेक्ट कर लेना है। अगर नहीं करना आपको वहाँ से उसको अनसेलेक्ट भी कर सकते हैं और जो भी आपको करना है उसमें से देख के आप उसको डिलीट कर पाएंगे। तो ये जितना भी टाइम लेगा आपके मोबाइल को फाइंड करने पे तो उसको होने देते हैं। तो आप देख सकते हैं दोस्तों ये इमेजेस खुल गई हैं, जो भी मेरे को डिलीट करना है कर लूँगा, नहीं करना तो मैं सबको सिलेक्ट कर लिया, मैंने यहाँ पर सबको सिलेक्ट कर लिया है। उसके बाद यहाँ पर आ गया जिप रेयर यूज्ड ऐप्स। अगर आप उस पर क्लिक करेंगे तो जितनी भी ऐप जो कि आपने बहुत ज़्यादा टाइम से यूज़ नहीं कर रहे तो वो आपको यहाँ पर ऐप मिल जाएगी और उसको वो ऑटोमेटिक जिप में डाल देगा ताकि आपकी मेमोरी वहाँ पर सेव हो चुके। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं डुप्लीकेट इमेजेस मेरी थर्टी टू एम बी की है, थ्री फोर्टी फोर एम बी का मेरे पास रेयरली यूज फाइल है एंड जो ए पी के है वो सिक्सटी सिक्स एम बी के। तो इन सबको मैंने तीनों को यहाँ पर सिलेक्ट कर लिया। तीन को सिलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे फ्री अप मेरे पास फोर फोर्टी टू एम बी का यहाँ पर मेरा जो डेटा यहाँ पर सेव होने वाला है। अब मुझे यहाँ पर करना क्या है, इस पर क्लिक कर देना है फ्री अप पे। जैसे ही मैं फ्री अप पे क्लिक करूंगा तो आपसे यहाँ पर पूछेगा डिलीट डुप्लीकेट इमेजेस और जो भी आपने यहाँ पर सेलेक्ट करा है सब डिलीट होने वाला है। आपको यहाँ पर कंफर्म पे क्लिक कर देना है। कंफर्म पे क्लिक होने के बाद वो ऑटोमेटिक वर्क कर लेगा और सारी चीज़ें आपकी वहाँ पर डिलीट हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं अब आपके पास यहाँ पर क्लीनिंग हो गया है और कुछ भी अब आप अगर आप खोलेंगे अब जाके स्टोरेज तो अब आपको वहाँ पर कुछ भी नहीं बताने वाला। तो मतलब कि आपको यहाँ पर वीकली या फिर मंथली एक बार इसको देख लेना देख लेना चाहिए, इससे भी फालतू की आपकी डेटा वहाँ पर डिलीट होता जाएगा। तो ये ऐसे वर्क करता है। आप देख सकते हैं अब यहाँ पर कुछ भी नहीं बता रहा क्योंकि मैं ऑलरेडी इसको क्लीन कर चुका हूँ। तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो thank you. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज लाइक जरूर करें। अगर आपको लगता है उस वीडियो कुछ कमी है तो मुझे डिसलाइक कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली Comment करके पूछ सकते हैं या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम करके भी पूछ सकते हैं। और सबसे जरूरी चीज दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है प्लीज मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो का अपडेट आपको सबसे पहले मिले। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।